Hello everyone, good morning to all. कैसे हैं आप सभी? सो गाइस, आज है 20 JANUARY और 20 JANUARY के क्या-क्या क्वेश्चंस आप सभी ने पढ़ने हैं फॉर योर current affairs. सो एक बार आप सभी लोग मिलकर सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके नेशनल न्यूज़ से रिलेटेड है, इंटरनेशनल न्यूज़ से रिलेटेड है और काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं इनसे जुड़ी हुई हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। और सेशन को शुरू होने से पहले आपसे कहा ही है कि शेयर कर दीजिए, तो आपने शेयर कर भी दिए होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। और पहला सवाल आपके सामने ये रहा, हाल ही में भोगाली बिहू उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जा रहा है? असम, नागालैंड, मेघालय या फिर उड़ीसा? आप सभी को ये बहुत अच्छे से पता होगा कि ये जो बिहू का फेस्टिवल होता है ये मेनली मनाया जाता है आपके असम क्षेत्र के अंदर। अब यहाँ पर सवाल आपसे पूछा था भोगाली बिहू, तो भोगाली बिहू की जब हम बात करते हैं तो इसे माघ बिहू के नाम से भी जानते हैं। क्यों? क्योंकि इसे माघ के महीने में मनाया जाता है और ये जो फेस्टिवल है ये फसलों से जुड़ा हुआ त्यौहार है। फसल के अंतिम समय में ये जो है मनाया जाता है और नई फसल के आगमन के समय में भी ये वाला फेस्टिवल जो है आपका पड़ता है। सो गाइस, इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सो आगे बढ़ते हैं हम सभी लोग। नेक्स्ट, अ, इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिएगा कि ये जो फेस्टिवल है आपका ये 15 JANUARY 2023 से शुरू हुआ है और ये फेस्टिवल आपका 2 दिन तक मनाया गया, यानी 2 दिन जो है इसकी ड्यूरेशन चली है। अगर हम बिहू की बात करते हैं तो ये असम का पारंपरिक त्यौहार है जिसका कृषि और सामाजिक तौर पर अधिक महत्व है। कृषि की दृष्टि से कहा जाए तो ये फसल के मौसम के अंत का प्रतीक है। बिहू पर्व की शुरुआत लोहड़ी के दिन से होती है और इसे उरुका कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सो दुनिया के चौथे सबसे अमीर अभिनेता कौन बने हैं? Jackie Chan, Tom Cruise, Jerry Seinfeld या फिर शाहरुख खान। सो अभी हाल ही में एक लिस्ट को जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि पूरे विश्व भर में जो अभिनेता हैं उनमें से कौन सबसे ज़्यादा रिचेस्ट है और पूरी सूची जारी करी गई है। तो इस सूची के अंतर्गत बताया गया है कि जो जेरी सेनफील्ड है ये इनकी पोजीशन फर्स्ट नंबर की है, यानी ये सबसे अमीर अभिनेता है। वहीं अगर हम बात करें चौथे स्थान की तो वो आपके हो जाएंगे Shahrukh Khan. Option number D यहाँ पर सही जवाब है। वहीं शाहरुख खान की बात करते हैं तो शाहरुख खान के बाद में आपको टॉम क्रूज और जैकी चैन आपको देखने को मिलेंगे। सो गाइस, इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है शाहरुख खान। अगर हम इनकी बात करते हैं तो दुनिया के सबसे अमीर अभिनेताओं की सूची में चौथे स्थान पर शाहरुख खान है। अगला नंबर टॉम क्रूज का है, उनके पास 620 मिलियन डॉलर की संपत्ति है। छठवें नंबर पर एक्टर जैकी चैन का नाम है, उनकी नेटवर्थ 500 मिलियन डॉलर है। वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स के ट्विटर अकाउंट पर दुनिया के सबसे अमीर अभिनेताओं की सूची में भारतीय अभिनेता Shahrukh Khan Hollywood star Tom Cruise को पछाड़कर दुनिया के सबसे अमीर अभिनेता बन गए हैं। बॉलीवुड सुपरस्टार शाहरुख खान इस लिस्ट में भारत से इकलौते ऐसे अभिनेता हैं जिनकी कुल संपत्ति 770 मिलियन डॉलर यानी 6300 करोड़ से ज़्यादा है।
इस लिस्ट में पहले नंबर पर जेरी सीनफील्ड को रखा गया है। आगे बढ़ते हैं गाइस, ये कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं जो कि आपके फिल्म से जुड़े हुए हैं। सो गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स की बात करते हैं तो वो अभी हाल फिलहाल में आर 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 को दिया गया। Fifty third international film festival of India Goa में शुरू हुआ। बावनवा भाई सा दादा भाई साहब फाल्के अवार्ड, दादा साहब फाल्के अवार्ड की अगर हम बात करते हैं तो ये आशा पारेख को दिया गया है। Which song won the album of the year award at the sixty fourth Grammy awards, so ये दिया गया है अभी वी आर को। Best actor award at sixty seventh Filmfare awards, so ये यहाँ पर गया है अवार्ड रणवीर सिंह को। Best picture award at Oscars, तो आपको पता होना चाहिए वो है कोडा, यानी फिल्म की जब हम बात करते हैं। Best film award at IIFA awards 2022, तो वो गया था शेरशाह को। गाइस अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो एक बार सभी लोग मिलकर लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। वर्ष 1961 के बाद दर्ज किए गए रिपोर्ट के अनुसार किस देश की जनसंख्या में सबसे बड़ी गिरावट आई है? जापान, इंडिया, चाइना या फिर ब्राज़ील। तो आपको बता दें कि हमारे पूरे विश्व भर में जो देश सबसे ज़्यादा पॉपुलस है वो है चाइना और सेकेंड नंबर पे आता है भारत। चाइना की बात करते हैं तो 1961 के बाद ऐसा पहली बार हुआ है कि चाइना के अंदर जो डेथ रेट्स हैं वो ज़्यादा हैं और बर्थ रेट्स जो हैं वो कम हैं। सो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी। इसे नोट करके रखेंगे सभी लोग। चीन की जनसंख्या में सबसे बड़ी गिरावट वर्ष 1961 के बाद दर्ज की गई है। चीन में मरने वालों की संख्या जन्म लेने वालों की संख्या से अधिक है। चीन में 2022 में 95.6 लाख लोगों का जन्म हुआ, जबकि 104.1 लाख लोगों की मौत हुई है। चीन की जनसंख्या में गिरावट का मुख्य कारण 1980 से 2015 के बीच लागू की गई एक बच्चे की नीति है। यानी कि यहाँ पर बोला जा रहा है आ, मतलब हर एक कपल के पास सिर्फ एक ही वो चाइल्ड कर सकते हैं। सो चीन की तेजी से घटती आबादी के पीछे एक कारण कोरोना महामारी को भी माना जा रहा है। आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चंस के ऊपर। सो अगला सवाल आपके सामने ये रहा कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स की एक रिपोर्ट के अनुसार किस व्यक्ति ने किताबों की इक्यासी प्रतियों को उल्टा टाइप करके एक विश्व रिकॉर्ड बनाया? John Allen, Debolina Mick, Michael Santella या फिर ऋषि माइकले। सो गाइस इस क्वेश्चन का आंसर बताइए मुझे जल्दी से सभी स्टूडेंट्स कमेंट सेक्शन में, और जिसने लाइक शेयर नहीं किया हो सो आप लोग एक बार इसको लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। सो अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं वो हो जाएगा आपके सामने मिशेल सेंटेला। कौन? मिशेल सेंटेला, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही जवाब है। इन्होंने ही यहाँ पर करीब करीब अगर हम बात करें 81 कॉपीज़ को जो है मिरर टाइपिंग यहाँ पर इन्होंने करी है।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल के ऊपर। सो, यहाँ पर आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चंस हैं। लाइक like, uh, हमारे भारत का जो पहला सोलर विलेज है वो है कौन सा? मोढेरा, और ये आपको गुजरात में मिलेगा। Which satellite was known as the eye in the sky? तो ये रीसैट है और ये अभी हाल फिलहाल में कनेक्शन के लॉस्ट होने की वजह से इंडोनेशिया के पास या फिर हम कह सकते हैं इंडियन ओशन के पास आके ये गिरी है। गौरव सम्मान 9 नवंबर को बांटे गए थे क्योंकि इस दिन होता है उत्तराखंड का स्थापना दिवस और ये तीन लोगों को दिए गए, प्रसून जोशी, लेट जनरल बिपिन रावत और आपके जो थर्ड पर्सन है वो है Ajit Doval. National cancer awareness day हम सभी लोग 7 नवंबर को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं गाइस। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी ने JANUARY 2023 में किस पाकिस्तानी आतंकवादी को वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है? तो ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में सभी लोग बताइए। अली साजिद, अब्दुल रहमान मक्की या फिर मोहम्मद नासिब गुलजार यहाँ पर आंसर हो जाते हैं। तो गाइस अभी जो हमारी इंडिया की इतने दिनों से हम लोग कोशिश कर रहे थे कि हम इस टेररिस्ट को जो है ग्लोबल टेररिस्ट जो है करार दें, यानी कि साबित कर दें। सो इसके लिए हमने काफ़ी सारी अर्जियाँ करी थी यूनाइटेड नेशंस के अंदर और अब चल के 2023 में इसको डिक्लेयर कर दिया गया है एक ग्लोबल टेररिस्ट अब्दुल रहमान मक्की, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। इससे पहले भी हमने कई सारी कोशिशें करी बट वो नाकाम रही। अमेरिका ने भी हमारा सहयोग किया था बट खैर अब 2023 में इसे ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया गया। सो आंसर बी यहाँ पर सही जवाब हो जाता है और ये रहे मक्की, इन्हें ही घोषित किया गया है। अगर आपको बता दें सो जिस भी व्यक्ति को ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया जाता है उसके साथ काफ़ी सारी परेशानियां आ जाती हैं। लाइक उसके जितने भी अकाउंट्स होते हैं, अगर उसके अकाउंट शेड्यूल्ड बैंक्स के अंदर हैं तो उसके अकाउंट को सीज कर दिया जाता है। सबसे बड़ी बात, और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो उसको झेलनी पड़ती हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये है क्वेश्चन नंबर 6, वुमनिया ऑन गवर्नमेंट ई मार्केटप्लेस के सफल आयोजन का जश्न कहाँ पर मनाया गया? अगर हम बात करते हैं ये ई मार्केट प्लेस के बारे में तो इसका जश्न कहाँ पर मनाया जा रहा है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, बेंगलुरु, मुंबई, जयपुर या फिर न्यू दिल्ली। सो गाइज याद रखिएगा इसको न्यू दिल्ली में मनाया जा रहा है। ये आपका वुमेनिया ऑन जेम। आगे बढ़ते हैं। सो अगर हम इसकी बात करते हैं, ये जो पहल है वुमेनिया, इसको 2019 में लॉन्च किया गया था, जिसमें जीईएम पर महिला उद्यमियों और एसएचजी की भागीदारी को प्रोत्साहित किया गया। जीईएम पर एक दशमलव चवालीस लाख से अधिक वुमेनिया एमएसई ने इक्कीस दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए के 14 लाख से अधिक ऑर्डर यहाँ पर इन्होंने पूरे करे।
आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट सवाल के ऊपर। हैदराबाद में आखिरी निज़ाम कौन है जिनका हाल ही में निधन हुआ है? सो, उनका नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नवाज़ रज़ा अली खान, मीर उस्मान अली खान, नवाब मीर बरकत अली खान या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। इसका आंसर मुझे सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे। अच्छा, सो इनकी ही अभी हाल फिलहाल में डेथ हुई है और इनका नाम है नवाब मीर बरकत अली खान, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। ये अभी इनकी डेथ होने से पहले ये बहुत दिन से तुर्की में जाके रह रहे थे। इन्होंने चार शादियां करी हैं और हैदराबाद में अब भी उनके नाम बहुत सारी संपत्तियां आपको देखने को मिलेंगी। Question number eight, right to sight vision के उद्देश्य से अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना? गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र। सो आंसर एक बार जल्दी से सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में फटाफट से बताएगा कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। तो आपको बता दें ये जो राइट टू साइट विजन है ये ऐसा पहली बार हुआ है कि इसको राजस्थान में जो है शुरू किया गया है। और अगर हम इसकी बात करते हैं, ये जो पॉलिसी है ये पहली बार तो राजस्थान में शुरू हुई ही है, लेकिन चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा अंधता निवारण के लिए जारी किया गया एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट के तरीके भी है। प्रदेश में तीन लाख से अधिक जितने भी दृष्टि बाधित लोग हैं उनके जीवन में रोशनी लाने के उद्देश्य से इस पॉलिसी को लागू किया गया है। आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। किन दो देशों के बीच पांचवी विदेश नीति और सुरक्षा वार्ता सियोल में आयोजित की गई? सो फ्रांस, जर्मनी, इंडिया और साउथ कोरिया, इंडिया और नेपाल या फिर इंडिया और अमेरिका। सो बताना एक बार जल्दी से सभी लोग कमेंट सेक्शन में इसका आंसर। अगर हम इसकी बात करते हैं तो इसे शुरू किया जा रहा है हमारे इंडिया के साथ, और कौन शुरू कर रहा है तो साउथ कोरिया के साथ हम लोग इसे शुरू कर रहे हैं। अगर हम इसकी बात करते हैं तो भारत और दक्षिण कोरिया के बीच पांचवी विदेश नीति और सुरक्षा वार्ता सियोल में आयोजित करी गई। सत्रह JANUARY को समाप्त हुई दो दिवसीय वार्ता के दौरान दोनों पक्ष व्यापार और निवेश, सुरक्षा और रक्षा, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के साथ साथ सांस्कृतिक और लोगों से के आदान प्रदान सहित क्षेत्रों में सहयोग को गहरा करने पर ये सहमत हुए हैं। सो गाइस ये था आज का अपना सेशन। आई होप ये आपको सेशन काफ़ी पसंद आया होगा, और जिसने भी अभी तक सेशन को लाइक शेयर ना किया हो सो प्लीज़ सेशन को एक बार ज़रूर से ज़रूर लाइक शेयर कर दीजिए ताकि सभी को पता चल सके। और अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में कल वाले क्लास में। Thank you so much and have a nice day.